चलिए दोस्तों, आज के इस सत्र में हम कुछ उदाहरणों द्वारा यह देखते हैं कि कौन से समीकरण एक चर वाला रैखिक समीकरण कहलाए जाते हैं। पिछले सत्र में हमने देखा कि हमें दी गई हुई जानकारी को एक ऐसे समीकरण में कैसे संक्षिप्त करते हैं। क्या आपको याद है कि यह समीकरण हमें क्या बताता है? यहाँ x एक चर है जिसका मान हम ढूंढना चाहते हैं। यह समीकरण हमें बताता है कि बाएँ पक्ष का कुल मान दाएँ पक्ष यानी 80 के बराबर होना चाहिए। आइए इस सत्र की शुरुआत हम इन समीकरणों के साथ करते हैं। हम देख सकते हैं कि पहले समीकरण में हमारे पास दो चर है, x और y। इसी तरह दूसरे समीकरण में भी दो चर है, a और b। लेकिन हमारे अंतिम समीकरण में केवल एक चर है जो x है। इसलिए केवल इस समीकरण को हम एक चर वाला रैखिक समीकरण कह सकते हैं। अब यहाँ एक चर वाले कुछ समीकरण हैं। पहले समीकरण को देखिए। चर x की उच्चतम घात एक है। दूसरे समीकरण में x की उच्चतम घात दो है। क्या आप अन्य दो समीकरणों में चरों की उच्चतम घात खोज सकते हैं? बिल्कुल सही। समीकरण तीन और चार में चर x के उच्चतम घात तीन और एक क्रमश है। कोई भी समीकरण एक चर वाला रैखिक समीकरण तब कहलाता है जब उसमें चर की उच्चतम घात एक होती है। तो क्या आप अब मुझे बता सकते हैं कि इनमें से कौन से समीकरण एक चर वाले रैखिक समीकरण है? हम देखते हैं कि यह दोनों समीकरण एक चर वाले रैखिक समीकरण है और ये दोनों रैखिक समीकरण नहीं है। आइए हम कुछ और समीकरण देखते हैं। इन चार समीकरणों में से कौन सा एक चर वाला रैखिक समीकरण है? पहले समीकरण पर ध्यान दें। इस समीकरण में चर x की उच्चतम घात दो है, इसलिए यह एक चर वाला रैखिक समीकरण नहीं हो सकता। अब दूसरे समीकरण में हम देख सकते हैं कि चर x की उच्चतम घात तीन है, इसीलिए यह समीकरण भी एक चर वाला रैखिक समीकरण नहीं हो सकता। अब हम तीसरे समीकरण पर विचार करते हैं। यहाँ चर y की उच्चतम घात एक है, इसीलिए यह एक चर वाला रैखिक समीकरण है।
अब चौथे समीकरण पर चलते हैं। यहाँ हम देख सकते हैं कि चर a और b की उच्चतम घात एक है, तो यह एक रैखिक समीकरण है, लेकिन क्योंकि हमारे पास दो चर a और b है, इसीलिए यह समीकरण एक चर वाला रैखिक समीकरण नहीं है। इसीलिए केवल तीसरा समीकरण एक चर वाला रैखिक समीकरण है। इस सत्र में हमने कुछ उदाहरणों द्वारा देखा कि एक चर वाले रैखिक समीकरण क्या होते हैं। एक चर मतलब समीकरण में केवल एक ही चर है और रैखिक मतलब उस चर की उच्चतम घात एक है। अगले पाठ में हम यह देखेंगे कि एक चर वाले रैखिक समीकरण के बारे में हमें आमतौर पर क्या भ्रम होते हैं।